प्यारे बच्चों, इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 Economics Arts विषय का एग्जाम जो है 17/2/2024 को हुआ था। हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को मिला लिया है। बहुत सारे बच्चों का कमेंट आया कि बहुत अच्छा एग्जाम गया सर, तो आप लोग को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप लोग फर्स्ट डिवीजन से पास कीजिए। इस वीडियो में हम लोग अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्नों को मिला लेंगे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले और इलेवेंथ क्लास के बच्चे जो Economics लिए हैं और ट्वेल्थ में जाएंगे तो वो इसको कॉपी में नोट कर लीजिए। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। 31 नंबर क्वेश्चन आया था कि उपयोगिता को परिभाषित करें। तो किसी वस्तु में आवश्यकता को संतुष्ट करने की शक्ति को उपयोगिता कहते हैं। पेन से हम लोग को लिखने का काम आता है, जूता हम पहनते हैं, कपड़ा पहनते हैं, तो इन सभी वस्तु से हमको क्या मिलती है? उपयोगिता मिलती है। अंतिम वस्तु क्या है? तो अंतिम वस्तुएं वे वस्तु हैं जिनका प्रयोग अंतिम उपभोग अथवा पूंजी निर्माण में होता है, जैसे जूते, पेन। अंतिम वस्तु क्या है? तो वह वस्तु जिसका अब कोई रूप परिवर्तन नहीं होगा, वो डायरेक्ट अब उपभोग कर लिया जाएगा। जैसे जूता, जूता बनकर तैयार हो गया, चमड़ा से हम लोग जूता बना लिए और जूता हम पहनेंगे, उसको फाड़ देंगे पहन के, तो क्या हुआ, जूता के बाद या अब उसका कोई दूसरा रूप हम नहीं बना सकते हैं, तो ये जूता जो है वो अंतिम वस्तु कहलाएगा। साधन आय क्या है? तो उत्पादन के पांच साधन होते हैं, हम लोग सभी जानते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, प्रबंध, साहस। तो सब का जो आय होता है वही साधन आय कहलाता है। तो साधन आय से अभिप्राय उत्पादन के कारकों की आय से, जैसे मजदूरी किसको मिलेगा? तो श्रम को मिलेगा, लगान भूमि को मिलेगा, ब्याज पूंजी को, और लाभ उद्यमी को मिलता है। तो इन सब को जो प्राप्त होगा आय, उसी को हम लोग साधन आय कहेंगे। जो लिखा उसको देख लीजिए बच्चों। अगला क्वेश्चन है, सीमांत लागत क्या है? तो एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन करने से लागत में जितनी वृद्धि होती है उसे उस इकाई विशेष की सीमांत लागत कहा जाता है, और ये सीमांत लागत का फॉर्मूला है। <clears throat> बजट को परिभाषित करें तो बजट मतलब होता है कि सरकार जो अपना आय व्यय का हिसाब सालाना जो रखता है वो बजट कहलाता है। तो सरकारी बजट एक वित्तीय वर्ष मतलब अप्रैल 1 से मार्च 31 तक की अवधि के दौरान सरकार की प्राप्तियों मतलब आय तथा सरकार के व्यय के अनुमानों का विवरण होता है। प्रत्यक्ष कर क्या है? तो जिस कर के भुगतान में कर भार तथा कर दायित्व एक ही व्यक्ति पर पड़े उसे प्रत्यक्ष कर कहते हैं, जैसे आयकर, संपत्ति कर आदि। व्यापार संतुलन को परिभाषित करें तो व्यापार संतुलन के अंतर्गत आयातों और निर्यातों का विस्तृत विवरण रहता है। जब एक देश के आयातों की तुलना में उसके निर्यात अधिक होते हैं तो उसे अनुकूल व्यापार संतुलन कहते हैं, और जब निर्यात की तुलना में आयात अधिक होते हैं तो उसे प्रतिकूल व्यापार संतुलन कहते हैं। अड़तीस है, विदेशी विनिमय दर से क्या समझते हैं? तो विदेशी विनिमय दर यह बताती है कि किसी देश की मुद्रा की एक इकाई के बदले दूसरे देश की मुद्रा की कितनी इकाइयाँ मिल सकती है। क्रॉथर के अनुसार, क्रॉथर जो है अर्थशास्त्री है, उनके अनुसार विनिमय दर एक देश की इकाई मुद्रा के बदले में दूसरे देश की मुद्रा मिलने वाली इकाई इकाइयों की माप है। तो ये थे आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न। अब उनचालीस से आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है, स्थानापन्न वस्तुएं तथा पूरक वस्तुओं में अंतर क्या है? अंतर आपको बताना था। तो पूरक वस्तु तथा स्थानापन्न वस्तु में निम्नलिखित अंतर है। पहले हम लोग पूरक वस्तु को देख लेंगे। तो पूरक वस्तुएं वे वस्तुएं जिनका प्रयोग किसी आवश्यकता विशेष को संतुष्ट करने के लिए एक साथ किया जाता है। कार और पेट्रोल पूरक वस्तुएं हैं। दूसरा है, पूरक वस्तुओं की स्थिति में एक वस्तु की कीमत में वृद्धि होने से दूसरी वस्तु की मांग कम हो जाती है। जैसे अगर का पेट्रोल का दाम बढ़ेगा तो कार का मांग क्या होगा, घटने लगेगा। तो पेट्रोल के मूल्य में वृद्धि होने के कारण कार का मांग प्रभावित हो जाता है, तो ये पूरक वस्तु है। और एक वस्तु की कीमत में कमी होने से पूरक वस्तु की मांग बढ़ जाती है। अब स्थानापन्न वस्तु को हम लोग देख लेते हैं। तो स्थानापन्न वस्तुएं वे वस्तुएं हैं जिनका एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग किया जाता है। जैसे चाय और कॉफ़ी स्थानापन्न वस्तु है। स्थानापन्न वस्तुओं की स्थिति एवं वस्तु की कीमत में वृद्धि होने पर दूसरी वस्तु माने स्थानापन्न वस्तु की मांग बढ़ जाती है। इसके विपरीत एक वस्तु की कीमत में कमी से प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन बोलिए चाहे स्थानापन्न बोलिए, एक ही बात है, वस्तु की मांग कम हो जाती है। जैसे चाय और कॉफ़ी है, दोनों पेय पदार्थ है। यदि कॉफ़ी का दाम बढ़ने लगेगा तो आदमी कॉफ़ी छोड़कर चाय पीने लगेगा, तो चाय का मांग क्या होगा, ऑटोमेटिक बढ़ने लगेगा। मांग के नियम के क्या अपवाद है? अपवाद मतलब होता है कि कब मांग का नियम काम नहीं करेगा। जैसे किसी वस्तु का मूल्य बढ़ता है तो मांग घट जाता है और मूल्य घटने से मांग बढ़ता है। लेकिन कुछ कुछ ऐसी वस्तुएं होती है जिस पर मांग का नियम काम नहीं करता है। मूल्य बढ़ने से उसका मांग भी बढ़ने लगेगा और मूल्य घटने से उसका मांग भी घटने लगेगा, तो उसको हम लोग मांग का अपवाद कहते हैं। तो वही अपवाद के बारे में आपको लिखना था। तो मार्शल के शब्दों में मांगी गई मात्रा मूल्य में कमी के साथ बढ़ती है तथा मूल्य में वृद्धि के साथ घटती है। ये मांग का नियम हो गया। कुछ विशेष परिस्थितियों में मूल्य के घटने पर मांग भी घटती है तथा मूल्य के बढ़ने पर मांग घटने के बजाय और अधिक बढ़ जाती है। ऐसी अवस्था में मांग की रेखा नीचे से ऊपर दाहिनी ओर बढ़ती है, इसे मांग का अपवाद कहा जाता है। मतलब मांग का रेखा ऊपर से नीचे दाहिनी ओर बढ़ती है, लेकिन मांग का अपवाद में या कुछ वस्तुओं में क्या होती है, मांग की रेखा नीचे से ऊपर दाहिनी ओर बढ़ने लगती है। इस तरह तो कौन-कौन है, तो यहाँ आप देख सकते हैं इस ग्राफ को, ये मांग का रेखा है जो नीचे से ऊपर दाहिनी ओर बढ़ रही है, इधर मूल्य है इधर मात्रा है। इस तरह यदि हम खींचेंगे तो मूल्य बढ़ने से मात्रा भी बढ़ रहा है, जबकि मूल्य बढ़ने से मात्रा घटना चाहिए था, तो ये मांग का अपवाद कहलाएगा। चित्र में मांग वक्र नीचे से दाईं ओर बढ़ती है, इसके निम्न कारण है। मतलब मांग वक्र नीचे से ऊपर दाहिनी ओर क्यों बढ़ रही है, मांग का क्या अपवाद है, तो इसके निम्नलिखित कारण है। जब मांग का नियम कार्यशील नहीं हो पाता है तो कौन-कौन कारण है, तो पहला, भविष्य में किसी वस्तु के ना मिलने की आशंका। दूसरा, बहुमूल्य तथा सामाजिक सम्मान वाली वस्तुएं। तीसरा, अज्ञानतावश। चौथा, अनिवार्य वस्तुएं। पांचवा, आदत की वस्तुएं। और छठा है विशेष अवसर। मतलब इन कारणों में मांग का नियम आपका काम नहीं करेगा और इसे मांग का अपवाद कहा जाता है। इकतालीस है, पूर्ति की लोच का क्या अर्थ है, तो सैमुअल्सन के अनुसार पूर्ति की लोच कीमत में होने वाले परिवर्तन के फलस्वरूप पूर्ति में होने वाले परिवर्तन की प्रतिक्रिया की मात्रा है। इसका फॉर्मूला है ई एस बराबर, थोड़ा बड़ा कर देते हैं, ये पूर्ति का फॉर्मूला है। ई एस जो है वो आपका पूर्ति लोच है, क्यू वन माइनस क्यू बट्टा क्यू। यहाँ क्यू वन जो है वो पूर्ति मात्रा में परिवर्तन को बताता है, ये क्यू जो है वो आरंभिक पूर्ति की मात्रा को बताता है। पी वन जो है वो मूल्य में परिवर्तन को बताता है, ये आरंभिक मूल्य को बताता है। तो ये आपका फॉर्मूला बनेगा। इसी को हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं, डेल्टा क्यू बट्टा क्यू बट्टा डेल्टा पी बट्टा पी। और इसी को अगर जहाँ डबल भागा आप देख रहे हैं इसको गुना में चेंज करेंगे तो ये पी ऊपर चल जाएगा और डेल्टा पी नीचे आ जाएगा, तो ये वाला पलट जाएगा यहाँ पर, तो ये गुना में चेंज हो जाएगा। तो पूर्ति का ये फॉर्मूला बन जाएगा। अब इसमें कौन क्या है यहाँ लिख दिए हैं कि डेल्टा क्यू जो है वो पूर्ति मात्रा में परिवर्तन को बता रहा है, क्यू आरंभिक पूर्ति है, डेल्टा पी मूल्य में परिवर्तन और पी आरंभिक मूल्य को बता रहा है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, व्यष्टि अर्थशास्त्र तथा समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर करें। तो अंतर करना है तो एक तरफ व्यष्टि को लिए, दूसरा तरफ समष्टि को लिए। पहला अंतर है कि व्यष्टि में इसमें व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों जैसे एक फर्म, एक उपभोक्ता आदि की समस्याओं का अध्ययन किया जाता है, जबकि समष्टि में पूरी अर्थव्यवस्था को एक इकाई मानकर इसकी आर्थिक समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। दूसरा अंतर है, व्यष्टि को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, माइक्रो, जो ग्रीक शब्द माइक्रस से बना है, इसका अर्थ होता है छोटा या सूक्ष्म। जबकि समष्टि अर्थशास्त्र को हम लोग क्या कहते हैं, मैक्रो कहते हैं, या ग्रीक शब्द मैक्रोज से बना है, जिसका अर्थ विशाल अथवा व्यापक होता है। तीसरा अंतर है कि व्यष्टि का मुख्य उपदेश संसाधनों के सर्वोत्तम बंटवारे से होता है, जबकि समष्टि का मुख्य उपदेश संसाधनों के पूर्ण रोजगार व विकास से होता है। चौथा अंतर है, इसकी मुख्य समस्या कीमत निर्धारण है, जबकि इसकी मुख्य समस्या आय रोजगार का निर्धारण है। इसका मुख्य उपकरण मांग व पूर्ति है, जबकि इसका मुख्य उपकरण समग्र मांग और समग्र पूर्ति है।
व्यष्टि अर्थशास्त्र की अवधारणा को समझना सरल होता है, जबकि समष्टि अर्थशास्त्र की अवधारणा को समझना कठिन होता है। व्यष्टि अर्थशास्त्र में आवंटन बहुत जरूरी काम होता है, जबकि समष्टि अर्थशास्त्र में इसको स्थिर मान लिया जाता है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, मुद्रा के कार्य क्या है, मतलब पैसा का क्या काम है। तो प्रोफेसर किनले ने मुद्रा के कार्यों को निम्नलिखित तीन वर्गों में विभाजित किया। पहला है प्राथमिक या मुख्य कार्य, मतलब इसका मुख्य काम क्या है। तो मुख्य काम में इसका दो काम है, पहला है विनिमय का माध्यम और दूसरा है मूल्य का मापक। तो विनिमय का माध्यम में डिटेल में लिखेंगे कि वस्तु विनिमय प्रणाली की एक मुख्य कठिनाई यह थी कि उसमें आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव पाया जाता था। मुद्रा ने इस कठिनाई को दूर कर दिया है। आज किसी वस्तु को बेचकर मुद्रा प्राप्त कर ली जाती है और उस मुद्रा से आवश्यकता अनुसार बाजार में वस्तुएं खरीदी जाती है, अर्थात मुद्रा विनिमय का माध्यम है। दूसरा है मूल्य का मापक। तो मुद्रा लेखे की इकाई के रूप में मूल्य का मापदंड है। लेखे की इकाई से अभिप्राय यह है कि प्रत्येक वस्तु तथा सेवा का मूल्य मुद्रा के रूप में मापा जाता है। मुद्रा के द्वारा सभी वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्य अथवा कीमतों को मापा जा सकता है तथा व्यक्त किया जा सकता है। बी पॉइंट है इसका गौण अथवा सहायक का। तो इसके अंतर्गत पॉइंट बनेगा स्थगित भुगतानों का मान। तो जिन लेन देनों का भुगतान तत्काल ना करके भविष्य के लिए स्थगित कर दिया जाता है उन्हें स्थगित भुगतान कहा जाता है। मुद्रा को स्थगित भुगतानों का मान इसलिए माना गया है क्योंकि पहला, अन्य किसी वस्तु की तुलना में इसका मूल्य स्थिर रहता है। दूसरा, इसमें समान स्वीकृति का गुण पाया जाता है। तीसरा है कि अन्य वस्तु की तुलना में यह अधिक टिकाऊ है। चौथा है, स्थगित भुगतानों के मान के रूप में कार्य करके मुद्रा पूंजी निर्माण में सहायक होती है। अब दूसरा है मूल्य का संचय। तो मुद्रा के मूल्य संचय से अभिप्राय यह है कि मुद्रा को वस्तुओं तथा सेवाओं के लिए खर्च करने का तुरंत कोई विचार नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी आय का कुछ भाग भविष्य के लिए बचाता है, इसे ही मूल्य का संचय कहा जाता है। मुद्रा के रूप में मूल्य का संचय करना सरल होता है क्योंकि पहला कारण इसका क्या है, तो मुद्रा को सब लोग स्वीकार कर लेते हैं। दूसरा, मुद्रा के मूल्य में अधिक कमी या वृद्धि नहीं होती है। तीसरा, मुद्रा का संग्रह सरलता से किया जा सकता है। चौथा है, मुद्रा के रूप में बचत करने में बहुत कम स्थान की आवश्यकता होती है। तीसरा है मूल्य का हस्तांतरण। तो मुद्रा मूल्य के हस्तांतरण का कार्य करती है क्योंकि इसके इस माध्यम से कोई व्यक्ति अपनी क्रय शक्ति दूसरे को दे सकता है अथवा एक स्थान पर अपनी अचल संपत्ति को बेचकर दूसरे स्थान पर संपत्ति खरीद सकता है। तीसरा इसका मुख्य काम है आकस्मिक कार्य। इसके अंतर्गत आता है सामाजिक आय का वितरण, साख निर्माण का आधार, अधिकतम संतुष्टि का माप, राष्ट्रीय आय का वितरण, शोधन क्षमता की गारंटी, पूंजी की तरलता में वृद्धि।
चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, समस्त मांग को परिभाषित करें तथा इसके घटकों को बताएं। तो कुल मांग बोलिए, समस्त मांग बोलिए या समग्र मांग बोलिए, एक ही बात है। तो वह कुल व्यय है जो लोग एक वित्तीय वर्ष की अवधि के दौरान वस्तुओं और सेवाओं के खरीदने पर खर्च करने की योजना बनाते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि समग्र मांग मतलब एडी एग्रीगेट डिमांड को मापने समय हम सदा लोगों द्वारा किए जाने वाले आयोजित व्यय या प्रत्याशित व्यय के संदर्भ में बात करते हैं। इसके मुख्य घटक है, पहला निजी उपभोग व्यय, जिसको हम लोग सी बोलेंगे। इसमें देश के गृहस्थों परिवारों द्वारा एक लेखा वर्ष में सभी वस्तुओं तथा सेवाओं के लिए की गई मांग को शामिल किया जाता है। दूसरा है निजी निवेश मांग, जिसको आई बोलेंगे। इससे अभिप्राय निजी निवेशकर्ताओं द्वारा पूंजी पदार्थों की खरीद पर करने वाले व्यय से है। तीसरा है आपका सरकारी व्यय, जिसको लोग जी मानेंगे, तो इसमें सरकारी उपभोग में व्यय तथा सरकारी निवेश व्यय दोनों शामिल होते हैं। सरकारी उपभोग व्यय से अभिप्राय है सैन्य सुरक्षा प्रयोग के लिए वस्तुओं के उपभोग की खरीद पर खर्च। सरकारी निवेश व्यय से अभिप्राय है सड़कों, डेमों तथा पुलों के निर्माण पर किया जाने वाला व्यय। चौथा है इसका शुद्ध निर्यात एक्स माइनस एम। तो विदेशियों द्वारा हमारी वस्तु के लिए किए गए व्यय को अर्थव्यवस्था में कुल व्यय मतलब समग्र मांग में जोड़ा जाता है, जबकि आयात पर किए जाने वाले वाले व्यय को घटाया जाता है। अतः एक्स माइनस एम हो गया शुद्ध निर्यात को समग्र मांग में जोड़ा जाता है। अतः समग्र मांग का मुख्य तत्व तो आपका क्या बन गया, तो शॉर्टकट में हम लोग ये फॉर्मूला के रूप में याद रख सकते हैं, एडी बराबर C plus I plus G plus X minus M. ये खुली अर्थव्यवस्था में हो जाएगा, खुली अर्थव्यवस्था में जिसका दूसरे देशों से व्यापार व्यवसाय होता है, और एडी बराबर सी प्लस आई बंद अर्थव्यवस्था में होगा। तो ये जो है ये उसके घटक है समग्र मांग के, सी आई जी और एक्स माइनस एम। यहाँ सब लिखा हुआ है कौन क्या है, इसको हम लोग ग्राफ में देख सकते हैं। ये है आपका एकता रेखा या आय का रेखा, और ये है आपका एग्रीगेट डिमांड का रेखा जो यहाँ से ऊपर की ओर बढ़ रहा है। जैसे जैसे आय बढ़ता है वैसे वैसे आपका समग्र मांग भी बढ़ते जाता है। तो चित्र में एडी वक्र का बाएं, यहाँ जगह बाएं से दाएं, बाएं से दाएं ऊपर की ओर बढ़ना इस बात को दर्शाता है कि जैसे जैसे आय रोजगार की मात्रा बढ़ती जाती है कुल मांग भी बढ़ती जाती है। पैंतालीस है प्रगतिशील कर के गुण क्या है। तो प्रगतिशील कर वह कर है जिसकी दर आय अथवा संपत्ति में वृद्धि के साथ साथ बढ़ती जाती है। इस प्रणाली में जिस व्यक्ति की आय जितनी ही अधिक होगी उससे उतना ही अधिक कर वसूला जाएगा। इसका क्या क्या गुण है, तो न्यायपूर्ण पहला, यह कर ऊंची आय वालों से ऊंची दर के आधार पर कर लिया जाता है जो उपयोगिता ह्रास नियम के अनुरूप है। दूसरा है कुल त्याग न्यूनतम सिद्धांत के अनुरूप, तो निर्धन व्यक्तियों की तुलना में धनी व्यक्तियों को कम त्याग करना पड़ता है। तीसरा है वितरण में समानता, इस कर से धन के वितरण में अधिक समानता लाई जा सकती है। चौथा है सरकार की आय में वृद्धि संभव, इस कर के माध्यम से अमीर व्यक्तियों पर ऊंची दर से कर लगाकर सरकार अपनी आय की पूर्ति कर सकता है।
छियालीस नंबर क्वेश्चन है, गुणक क्या है या एमपीसी से किस प्रकार संबंधित है, स्पष्ट करें। तो 1936 में केन्स ने the general theory of employment interest and money में गुणक सिद्धांत की विस्तृत व्याख्या की थी। उन्होंने इसका परिभाषा दिया कि गुणक विनियोग में हुए परिवर्तन के फलस्वरूप आय में होने वाले परिवर्तन का अनुपात है और ये गुणक का फॉर्मूला है। इसमें जो गुणक है वो क्या है, तो सीमांत उपभोग प्रवृत्ति पर निर्भर करता है। सीमांत उपभोग प्रवृत्ति या सीमांत बचत प्रवृत्ति का ज्ञान होने पर गुणक का अनुमान लगाया जाता है। एमपीसी मतलब सीमांत उपभोग प्रवृत्ति और गुणक में प्रत्यक्ष तथा एमपीएस मतलब सीमांत बचत प्रवृत्ति और गुणक में विपरीत संबंध होता है। जब एमपीसी शून्य होता है तो गुणक एक होगा, इसी प्रकार यदि एमपीसी एक हो तो गुणक अनंत होगा। अब यहाँ मैं से दिखा दे कि एमपीसी को अगर हम शून्य मान लेते तो गुणक क्या होगा, तो के बराबर मतलब गुणक बराबर वन बटा वन माइनस एमपीसी रखेंगे। एमपीसी का मान यहाँ हम लोग जीरो रखे हैं तो एमपीसी के जगह जीरो बैठा दिए तो एक बटा एक बराबर एक आ गया। तो जब हम लोग एमपीसी को शून्य मानेंगे तो गुणक का मान कितना आएगा, एक आएगा, और जब एमपीसी का एक रखेंगे मान तो गुणक का मान क्या होगा, अनंत हो जाएगा। तो बच्चों ये थे आपके अति लघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को भी देख लेंगे। तब तक ले आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।